नमस्कार मैं विभूर और आप देख रहे हैं न्यूस लाइव राष्ट्रपति की अभिभाशन के साथ आज से शुरू हुआ बजट सत्र लोग सभार में पेश तिया गया आर्थिक सर्वे संसद का बजट सत्र आज से शुरू हो गया है यह बजट सत्र दो चर्णों में होगा पहला सत्र 31 जनवरी से 13 फरवरी तक चलेगा जबकि दूसरा चरण 13 माज से 6 अपरेल तक चलेगा सियासट दिन लंबे बजट सत्र में कुल 27 बैठके होंगी दो फरवरी से प्रशनकाल शुरू होगा राष्टपती द्रॉपदी मुर्मू के संबोधन के साथ बजट सत्र की शुरुबात हुई राष्टपती द्रॉपदी मुर्मू ने पहली बार लोगसबा और राजसबा की संयुक्त बैठक को संबोधित किया केंद्रिय वित मंत्री निर्मला सीता रमन एक फरवरी सुबह 11 बजे संसद में वितवर्ष 2023 का आम बजट पेश करेंगी आर्थिक सर्वेक्षण में वर्ष 2023 में विकासदर 6.8 फीस दी रहने का अनुमान है ये मौजूदा केंद्र सरकार का आखरी पूर्ण कालिक बजट इस बार भी पेपरलेस होगा राष्टपती द्रॉपदी मुर्मू ने अपने एक घंटे दो मिनट तक चले अभिभाशन में कहा कि भारत में मजबूत इच्छा शक्ती वाली सरकार है यह सरकार बिना डरे काम कर रही है इसके लिए उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक आतंगवाद पर सक्ती आर्टिकल 370 और 3 तलाग का हवाला दिया राष्टपती मुर्मू ने सरकार को लगातार दो बार मौका देने के लिए लोगों का आभार जताया उन्होंने कहा कि हमें आत्म निर्भर भारत बनाना है जहां गरीबी ने हो मध्यम वर्ग वैभव से युक्त हो उन्होंने गरीबों को मुफ्त अनाज की स्कीम जारी रखने की बात कही राष्टपती मुर्मू ने रेहडी वालों की बात कही तो ग्यारा करोड छोटे किसानों की मदद के लिए सवादो लाग करोड रुपे की सम्मान निदी का भी जिक्र किया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने कहा भारत के बजट पर सारे विश्व की नजरे हैं और ये समूची दुनिया की अर्थ विवस्ता को रोश्नी देगा प्येम मोदी ने कहा कि इस बजट पर ना केवल भारत बलकि विश्व का भी ध्यान है ये बजट दावाटोल होती दुनिया की अर्थ विवस्ता को भी प्रकाश देगा मुझे उमीद है निर्मला जी हर उमीदों पर खरी उतरेंगी हमारा एक ही विचार है सबसे पहले देश होता है सबसे पहले देशवाजी बजट सत्र में तकरार भी रहेगी और तक्रीर भी होगी सदन हर मुद्दे पर बहुत अच्छी चर्चा करेगा सभी सांसत पूरी तैयारी के साथ इस सत्र में हिस्सा लेंगे यह सत्र हम सभी के लिए महत्पूर्ण होगा हाइटेक अंदाज में होगा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे का सफर पी एम मोधी चार फरवरी को करेंगे उद्खाटन चार फरवरी को देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे का उद्खाटन करने जा रहे हैं जर्मन टेक्नलोजी बेस्ट यह एक्सप्रेस वे इतनी एडवांस है कि अब दिल्ली से मुंबई का सफर आदा हो जाएगा इसके अलावा दूरी कम होने की वज़े से फ्यूल भी कम लगेगा आठ लेन वाली एक्सप्रेस वे देश की पहली अनिमल पास और स्ट्रेचिबल हाईवे है जहां जरूरत पढ़ने पर इस अक्सप्रेस वे को बारा लेन में बढ़ाया जा सकता है वहीं जानवरो को रोड पास करने के लिए जगा जगा पर अनिमल पास बनाया गया है ताकि जानवर सड़कों पर नए आ सके और संभावित दुरगटना से बचा जा सके आपको प्रतेक 100 किलोमीटर पर एक ट्रॉमा सेंटर मिलेगा जहां एमरजेंसी के दोरान जरूरत मंदू का इलाज हो सकेगा वहीं दिल्ली से मुंबई तक पूरे 93 जगाओ पर स्टॉपेज सुविधा मिलेगी जहां यात्री गाड़ी को ठंडा कर सकते हैं रेस्ट और जल्पान भी कर सकते हैं दिल्ली से मुंबई तक जाने में हर 50 किलोमीटर पर एक स्टॉपेज जरूर मिलेगा डॉक्यमेंटरी विवाद पर रश्या ने दिया भारत का साथ बिटिश मीडिया पर बड़ा आरोप रूस ने एक बार फिर साबित किया है कि वे भारत का असली दोस्त है बिटिश प्रसारक BBC की विवादासपत डॉक्युमेंटरी के खिलाफ रूस ने खुल कर भारत का पक्ष लिया है। रूस ने BBC पर ने केवल उसके विरुद्ध बलकि स्वतंत्र नीती अपना रहे अन्यवेश्विक केंद्रों के विरुद्ध भी विभिन मोर्चो पर सूचना युद छेड़ने का आरोप लगाया है। कुछ दिनों पहले ही इस ब्रिटिश प्रशारक ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी पर विवादास्पत सीरीज जारी की थी। बारत सरकार ने इस डॉक्युमेंटरी पर सक्त प्रतिकिरिया देते हुए इसके प्रदर्शन पर रोक लगा दी थी। ब्रिटिश प्रधान मंतरी रिशी सुनक भी बीवीसी की इस विवादिट डॉक्युमेंटरी से पल्ला जहार चुके हैं। उन्होंने ब्रिटिश संसद में इससे जुड़े एक सवाल के जवाब में कहा था कि वह ऐसे चरित्र चित्रन से सहमत नहीं हैं। जारी की है। यह एडवाइजरी एक मार्च 2003 से लागू होगी। इस एडवाइजरी में एक e-portal बनाने की बात भी कही गई है जहां रास्टे महत्व के कारेकरमों का वीडियो साजह किया जा सके। मंतराले के मुताबिक उसने कई ब्राडकास्टर्स और चैनलों की एक एक एसोशियेशन के साथ कई दौर की बातचीत के बाद यह फैसला लिया है। मंतराले के अनुसार कारेकरम की अवधी 30 मिनट की होना आवश्यक रखा गया है। सचिन तंदुलकर करेंगे महिला अंडर 19 टीम विश्व विजेता खिलाडियों को सम्मानित जैशाह ने किया एलान। महिला अंडर 19 टीम ने T20 World Cup का खिताब अपने नाम किया था अब भारतिय क्रिकेट कंट्रोल वोर्ट की ओर से विजेता टीम के खिलाडियों के लिए सम्मान समारो का आयोजन हो रहा है। सम्मान समारो भारत और न्यूजिलेंड के बीच एक फरवरी को एहमदाबाद में होने वाले तीसरे T20 मैच की शुरुआत से पहले होगा। खास बात यह है कि खिलाडियों को मास्टर ब्लास्टर सचिन तैंदुलकर के हातों सम्मान मिलेगा। जैशाहा ने ट्विटर पर लिखा कि हमें यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि भारत रत्न सचिन तैंदुलकर और BCCI के पदाधिकारी विजई इंडिया अंडर 19 टीम को एक फरवरी के दिन नरिंद्र मोधी स्टेडियम में सम्मानित करेंगे। युवा क्रिकेटरों ने भारत को गर्वानवित किया है और हम सब उनकी उपलब्दियों का सम्मान करेंगे।